आज की जो रेसिपी है उसे बनाना बहुत ही आसान है आज मैं वीगन कंडेंस मिल्क की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसके लिए हमें सरफ दो इंग्रीडियन्स चाहिए कंडेंस मिल्क का कई चीज़े बनाने में इस्तमाल किया जाता है जैसे की गाजर का हलवा, आईस क्रीम, कुल्फी, खीर, केक्स और ठंडी गरम बेवरिज़स चलिए शुरू करते हैं मैं आधा किरो काजू का दूद ले रही हूँ आप नारियल का दूद भी ले सकते हैं एक पैन को मीडियम आँच पर गरम कर लेंगे और उसमें दूद डालेंगे अब इसमें आधा कप चीमी डाल कर तीन से चार मिनट तक के लिए मीडियम आँच पर हिलाते रहेंगे दूद जब तेज गरम हो जाए तब आँच को हलका कर देंगे और लगभग 30 से 40 मिनट तक के लिए पकाईए अब आप देख सकते हैं कि दूद आधे से भी कम रह गया है और काफी गाड़ा हो गया है इस पॉइंट पर जब चमच को दूद में डाल कर निकालेंगे तब दूद की एक लेयर चमच पर आजाएगी जिसका मतलब है कि कंडेंस मिल्ग तयार है अब कंडेंस मिल्ग को एक साफ जार में ट्रांस्वर कर लेंगे और जब दूद ठंडा हो जाए तब उसे फ्रिज में स्टोर कर लेंगे फ्रिज में स्टोर किया हुआ कंडेंस मिल्ग और भी गाड़ा हो जाएगा आप इस कंडेंस मिल्ग को मिठाई बनाने के लिए पैनकेक्स पर या आइस्ट कॉफी में भी इस्तमाल कर सकते हैं अगर आपको इस रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसी कई स्वादश रेसिपी इस के इस चानल को सब्सक्राइब कीजिए